नमस्कार दोस्तों, ऑल इन वन चैनल में आपका स्वागत है। Welcome to all in one channel. अगर आप हमारे ऑल इन वन चैनल पर फर्स्ट बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं आपका बहुत कम समय लेता हूँ, आपको एक बहुत ही अच्छी इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ। आपका समय बहुत कम लूँगा मैं। देखो तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। देखो, मेरे पास एक अकाउंट पीएनबी का अकाउंट है, सेविंग अकाउंट है। उसमें एरर ये आ रहा है कि मैं किसी को ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहा हूँ, केवल पेमेंट रिसीव कर पा रहा हूँ, मैं डेबिट किसी को भी नहीं कर पा रहा हूँ। बाई एटीएम, बाई यूपीआई या बाई नेट बैंकिंग किसी से मैं ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहा हूँ। इसमें एरर ये आ रहा है कि एरर का मैंने स्क्रीनशॉट भी लिया था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ट्रांजैक्शन विद रेफरेंस आईडी ये failed during process due for amount freeze, यानी मेरा अकाउंट फ्रीज हो चुका है। फ्रीज होने के अकाउंट का रीज़न ये है कि उसमें अगर ज़्यादा अनधिकृत अकाउंट में ट्रांजैक्शन हो रहे हो या आपका डेबिट कार्ड खो गया हो या ट्रांजैक्शन अचानक से बहुत ज़्यादा होने लग गए हो अकाउंट में, तो वो क्या होता है, सिस्टम के द्वारा, बैंक से द्वारा ऑटोमेटिक अकाउंट को फ्रीज कर लिया जाता है कि ज़्यादा ट्रांजैक्शन अचानक क्यों होने लग गए हैं या ज़्यादा डेबिट या रिसीव पेमेंट ज़्यादा एक साथ पेमेंट अगर ज़्यादा रिसीव हो जाता है अकाउंट में तो भी अकाउंट को फ्रीज कर लिया जाता है कि ये अचानक पेमेंट इतना कहाँ से आया। तो ये क्या होता है, इनकम टैक्स की गाइडलाइन होती है कि कि अकाउंट में इतना ज़्यादा फ्रॉड होने की वजह से कोई फ्रॉड तो नहीं हो रहा अकाउंट के साथ, या कोई अचानक कोई ट्रांजैक्शन इतना बढ़ कैसे गया, अकाउंट पेमेंट इतना ज़्यादा कैसे आ गया, तो उसको रोकने के लिए अकाउंट ऑटोमेटिक सिस्टम के द्वारा फ्रीज़ कर लिया जाता है। तो इसको अनफ्रीज़ करने की मात्र दो तीन प्रोसेस है जो मैं आपको बताऊंगा। देखो, मैंने आपको प्रॉब्लम तो बता ही दी है कि अकाउंट फ्रीज़ क्यों होता है। एक बार दोबारा से आप मैसेज खुद पढ़ लीजिए आराम से। उसको अनफ्रीज़ करने की भी दो स्टेप है मात्र, उसको आप फॉलो कर लीजिएगा। अनस्टॉक अकाउंट आप ट्रांजेक्शन से वापस कर से कर पाओगे और अकाउंट आपका अनफ्रीज हो जाएगा। तो उसके लिए आप चलिए नंबर एक, इस पर आए, क्यों फ्रीज हो जाता है बैंक अकाउंट, जानिए क्या है अनफ्रीज करने का तरीका। इसके लिए अपन को क्या होता है, बैंक में जाके ई के ई के वाई सी करवानी पड़ती है। तो ई के वाई सी क्यों ज़रूरी होती है, ये इस इसीलिए ज़रूरी होती है। बैंक अकाउंट अपना फ्रीज अनफ्रीज हो गया तो उसको अपना बैंक में जाएंगे, अपना डॉक्यूमेंट थोड़ा जाएंगे, तो आरबीआई गाइडलाइन के अनुसार अपना अकाउंट फ्रीज हो जाता है। और अनफ्रीज करने के लिए अपना कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ते हैं बैंक ब्रांच में जाके, उससे अन अकाउंट अनफ्रीज हो जाता है। तो अपने डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए उसको जानिए। खाता अनफ्रीज कैसे करें, तो आपके सामने कुछ डिटेल्स है, वो अपने बैंक अकाउंट के ई के वाई सी के फॉर्म पे भर लीजिए और अपना अकाउंट अनफ्रीज करवा लीजिए, जिससे आप ट्रांजैक्शन वगैरह कर पाओगे और अपना यानी यूपीआई वगैरह जो भी आप यूज करते हो, नेट बैंकिंग सब वापस से आप चालू कर पाओगे। जब तक अकाउंट फ्रीज रहेगा, तब तक आप कोई ट्रांजैक्शन नहीं करोगे, केवल पेमेंट रिसीव कर पाओगे और उस अकाउंट से ट्रांजैक्शन डेबिट कुछ भी नहीं कर पाओगे। तो इसके लिए आपको छोटी सी प्रोसेस करनी है, बैंक में जाके आपका अकाउंट अनफ्रीज कर दिया जाएगा। धन्यवाद। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, बहुत ही कम समय में मैंने बहुत अच्छी जानकारी दी है, तो उसके लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।